Hey everyone, good morning, welcome back to new blog. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Special Veg Lunch Thali, जो कि बहुत टेस्टी और बहुत इजी है बनाने में भी और बहुत जल्दी बन जाती है। अगर जिनके पास टाइम नहीं है तो बहुत जल्दी बना सकते हैं। चाहे कोई घर में आपका गेस्ट आ गया है तो आप आराम से बना के दे सकते हो। बहुत टेस्टी और बहुत ईजी है बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है मटर, हरी वाली जो मटर है जो सर्दियों के टाइम में ज़्यादा मिलती है। तो मैंने हरी वाली मटर को अच्छे से छुड़ा लिया है और तीन बड़े साइज़ अनियन लिया है मैंने। तो अनियन का भी अच्छे से उसका जो छिलका होता है मैंने बाहर निकाल लिया है और उसको अच्छे से धो दूँगी। धोने के बाद चॉप करूँगी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। आप लोग एक लाइक करने से बहुत मोटिवेट और बहुत सपोर्ट मिलती है। तो यहाँ पे मैंने अनियन का चॉप कर लेती हूँ। देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे चॉप कर लिया मैंने। और उसके बाद मैंने टमाटर भी लिया है। तो यहाँ पे आधा टमाटर जो है, एक टमाटर, हाफ टमाटर को मैंने अच्छे से चॉप कर लेती हूँ, जो कि तड़का के लिए मैंने चॉप किया है। और यहाँ पे आलू भी बॉयल होगा, तो आलू का आज मैं बनाऊँगी आलू मेथी आलू दम बिरयानी, जो कि बहुत टेस्टी होती है पंजाबी स्टाइल में। और मैंने यहाँ पे आलू अच्छे से और आलू का ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, आपको फिफ्टी परसेंट ही आलू को पकाना है। अगर ज़्यादा बॉयल कर दीजिएगा तो उसका जो आलू होता है बहुत अच्छे से टूट जाएगा, तो इसलिए आपको फिफ्टी परसेंट ही आलू को पकाना है। तो मैंने यहाँ पे आलू को अच्छे से छील लिया है। और आलू का आप गर्म ही अगर छिलका निकालेगा तो बहुत ईजिली छिलका उसका निकल जाता है। तो इसलिए आप हमेशा जब भी आलू गर्म ही उसका छिलका निकालें। तो मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता निकाल रही हूँ फ़ोरन के लिए, जो कि सब्जी और तड़का के लिए तेज़पत्ता मस्ट होता है और मैं हमेशा डालती हूँ सब्जी में। और अब जब भी मेथी दम बिरयानी बनाई एकदम पंजाबी स्टाइल में बहुत टेस्टी बनती है। तो मैंने यहाँ पे फ़ोरन के लिए दो बड़ा साइज तेज़पत्ता लिया है, थोड़ा सा मैंने जीरा लिया है। तो मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और मुझे तड़का के लिए भी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने छोटा सा दो लवंग लिया है और छोटा टुकड़ा एकदम दालचीनी का जो होता है वो मैंने दो लिया है। और यहाँ पे आप कुकर मैंने रख दिया था। सबसे पहले मैंने यहाँ पे तड़का बना रही हूँ। तो कुकर रख दिया था मैंने, कुकर गर्म हो गया है तो मैंने थोड़ा सा सरसों तेल डाल दिया और छोटा सा दो तेज़पत्ता, थोड़ी सी जीरा।
और यहाँ पे जाएगा दो लवंग जो मैंने निकाल के रखा था। तो यहाँ पे देखिए छोटा सा एकदम दालचीनी का टुकड़ा है, दो छोटा सा लवंग। और मैं जो तड़का बना रही हूँ, एक सिंपल सा तड़का बना रही हूँ, जो कि बहुत तेज़ी और बहुत टेस्टी रहती है। और यहाँ पे एक छोटा सा अनियन मैंने जो चॉप किया था, वो मैंने डाल दिया। और मैंने सब्ज़ी के लिए रखा है जो मुझे, और यहाँ पे दो हरी मिर्च बड़ा पीसेस में मैंने काट लिया है। तो चलिए इसको हल्का सा पहले रोस्ट कर लेती हूँ। और जो मेथी दम बिरयानी उसको बनाना बहुत ईजी और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप रोटी या पराठा, सब्ज़ी, पूड़ी सबके साथ खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा जो प्याज है ब्राउन हो चुका है। और मैंने पेस्ट बना के रखा है लहसुन और आदि का, जो कि मेरे पास अभी पेस्ट ख़त्म हो चुका था तो मैंने घर में ही ग्राइंड कर लेती हूँ। और इसके पास यहाँ पे मैंने हल्दी ऐड कर दिया, थोड़ी सी जीरा पाउडर ऐड किया है। तो इसको अच्छे से पहले चला लेती हूँ। फिर किट्टू के स्कूल से आने के पहले मुझे ये सब तैयारी करना पड़ता है, क्योंकि वह स्कूल से वो दो बजे तक आ जाता है तो बच्चा है छोटा सा, भूख लग जाता है। तो उसको हमेशा दाल चावल चाहिए तो इसलिए मुझे रोज़ दाल बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो हाफ़ टमाटर चॉप करके रखा था, वो भी मैंने ऐड कर दिया। और थोड़ी देर तक अच्छे से इसको भुनना है तो देखिए आराम, तेल भी अच्छे से साइड साइड से तेल भी यहाँ पे छोड़ने लगा है। तो चलिए अभी थोड़ा देर तक और चलाना है। और मैं जो तड़का बना रही हूँ चना दाल का है, जो यहाँ पे देखिए चना दाल एकदम फ्रेश चना दाल है। और मैंने पहले ही धो के रख दिया था तो थोड़ा देर तक और चलाऊँगी चना दाल के साथ में मसाला को, अच्छे से दोनों मिक्स हो जाएगा। और उसके बाद अच्छे से मिक्स हो गया तो मैंने यहाँ पानी डाल दिया है। तो आप जिस तरह से आप चना दाल के पकने के ऊपर है तो मैंने यहाँ दो से अढ़ाई गिलास मैंने पानी ऐड कर दिया है। और ढक्कन लगा के रख दिया है, सीटी चार पाँच सीटी लेगा तो मेरा तड़का रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गोभी काटने लगा है सब्ज़ी के लिए और पकौड़ी के लिए। और गोभी के पकौड़ी अभी सर्दियों के टाइम में बहुत टेस्टी लगती है खाने में, मेरा तो फेवरेट है। तो यहाँ पे देखिए तो मैंने यहाँ गोभी काट लिया और अच्छे से धो भी लिया मैंने और कढ़ाई मेरा गर्म हो चुका है तो मैंने सरसों तेल डाल दिया है और गोभी के अच्छे से फ्राई करना है। और मेथी आलू दम में आप गोभी भी ऐड कर सकते हैं, मटर भी हरी वाली जो मटर वो भी आप ऐड कर सकते हैं, पनीर भी ऐड कर सकते हैं। तो आपके ऊपर है, आप कुछ भी ऐड करके बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ गोभी ऐड करके बना रही हूँ और थोड़ी सी मटर भी डालूँगी। तो यहाँ पे देखिए जो आलू है, मैंने ज़्यादा आलू बॉयल नहीं किया है, बस पाँच पीसेस है, हल्का ज़्यादा मीडियम साइज़ का है। तो मैंने थोड़ा सा मैग्नेट करूँगी आलू का। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है, थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च जो होती है और थोड़ी सी मैं इसमें ऐड करूँगी शिमला लाल मिर्च जो होता है, कश्मीरी लाल मिर्च। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा ऐड कर दिया और अच्छे से इसको मिक्स करके रख देती हूँ। जब गोभी मेरा फ्राई हो जाएगा तो मैं आलू को भी फ्राई कर लूँगी। तो गोभी मेरा फ्राई हो चुका है और यहाँ पे मैंने आलू को भी फ्राई कर लूँगी और बहुत टेस्टी बनती है। तो प्लीज़ एक बार आप ट्राई करके बनाइएगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए आलू को अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ।
तो यहाँ पे देखिए कलर भी ब्राउन आने लगा है। तो यहाँ पे मैं निकाल लेती हूँ आलू को और इसी में मैं मसाला वगैरह फ़ौरन डालकर इसका ग्रेवी भी बना लूँगी। तो देखिए यहाँ पे गोभी भी मेरा फ्राई हो चुका था और जो थोड़ी सी तेल बचा था तो मैं ज़्यादा इसमें तेल ऐड नहीं करूँगी। तो थोड़ी सी मैंने जीरा डाल दिया, तेज़पत्ता डाल दिया और यहाँ पे जो चॉप किया हुआ अनियन था वो भी मैंने ऐड कर दिया। तो अभी तक इसको अच्छे से भूनना है जब तक ब्राउन नहीं हो जाए। और यहाँ पे मैंने जो मटर रखा था हरी वाली वो भी मैंने ऐड कर दिया है। और जो बेसिक मसाले होते हैं वो आप ऐड कर सकते हैं, हल्दी, धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर भी मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऐड किया है और अच्छे से इसको भूनना है। और कभी-कभी इस तरह से आप लंच में बना, खाना बनाते हो तो बहुत टेस्टी बनती है और बहुत टेस्टी भी लगती है खाने में भी और घर के भी लोग खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो गोभी आलू अच्छे से फ्राई हो चुका था, मैंने पानी ऐड कर दिया। और यहाँ पे जीरा राइस के लिए मैंने जो घर का जो नॉर्मल चावल होता है, हम लोग चावल जो सुपर चावल होता है वो हम लोग खाते हैं पतला वाला। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से धो दिया, धो के मैंने रख दिया है। और जब भी अगर आपको पुलाव बनाना हो या चावल बनाना हो तो आप एक घंटा पहले चावल को अच्छे से धो के रख दो तो उसका चावल जो होता है बहुत खिला खिला बनता है। और यहाँ पे दूध आ गया था दूध वाले लेके, तो मैंने यहाँ पे दूध भी छान के रख दिया है। तो चलिए, और यहाँ पे मेथी है जो मैंने मार्केट से ख़रीद के लाई हूँ और मेथी के अच्छे से क्रश कर लिया मैंने और सब्जी सब्जी में मैंने ऊपर से ऐड कर दिया है। और थोड़ी सी मैं यहाँ पे जो धनिया पत्ता चॉप करके रखी थी वो भी मैंने ऐड कर दिया, जो कि धनिया पत्ता डालने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए मेरा मेथी दम बिरया, दम आलू बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे मैं कद्दू एक लिया था जो कि अच्छे से मैंने उसको छील लिया है और मैंने छोटे साइज़ में खोजा था तो मुझे नहीं मिला था। तो इसको मुझे आज बनाना है बचका। अब आप लोग पता नहीं क्या बोलते हैं, बट मेरे साइड हम लोग बचका इसको बोलते हैं। तो मुझे सर्कल शेप में यहाँ पे कटना है। तो देखिए स्टार्टिंग में तो नहीं कटा, बट अभी देखिए कितने अच्छे से सर्कल शेप में कट रहा है। और इसको मैं बनाऊंगी, हल्का सा पानी में बॉयल करूँगी, हल्का सा एकदम नमक डालकर, जो कि बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और मेरा कीटू का फेवरेट है और मेरे हसबैंड को भी फेवरेट है, हम लोग बहुत खाते हैं, मुझे बहुत पसंद है। तो हम लोग साइड बहुत ज़्यादा बनता है सब।
तो यहाँ पे देखिए ये जो चावल कांटा मैंने रखा है, पहले से ऑलरेडी पीस के रखा हुआ था। तो यहाँ पे कद्दू अच्छे से सर्कल शेप में चॉप हो गया है और यहाँ पे मैं इस पेस्ट बना रही हूँ जो कि बचका बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पाँच से छः चम्मच लूँगी चावल का आटा, जो कि देखिए यहाँ पे एकदम बारीकी वाला चावल का आटा है। और इसमें जो बेसिक मसाले होते हैं तो आप हल्दी, नमक और जो मैंने पेस्ट बना के रखा था लहसुन आदि का, वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी। और थोड़ा सा मैंने तीखी लाल मिर्च ऐड कर दिया और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जो मैंने रखा था सब्ज़ी से बचा कर तो मैं इसमें ऐड कर दी थी। और यहाँ पे आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए तो मैंने यहाँ पे नमक भी ऐड कर दिया है। और आप इन चीज़ों को अच्छे से सबको मिक्स कर लीजिए तो मैं यहाँ पे अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेती हूँ। और मैं गोभी के भी बनाऊँगी तो देखिए यहाँ पे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए, हल्का सा नमक, ज़्यादा नमक नहीं होना चाहिए। आप टेस्ट के अनुसार यहाँ पे नमक है। और यहाँ पे देखिए जो मेरा जीरा राइस रेडी हो चुका है। तो अगर कभी भी मुझे बनाना होता है तो मैं जो घर का नॉर्मल चावल होता है उसी से मैं बना लेती हूँ। अगर ऐसे पुलाव वगैरह बनाना होगा तब मैं जो बासमती आता है पुलाव का चावल लंबा वाला, वो उससे मैं बनाती हूँ। तो यहाँ पे मेरा तेल गरम हो चुका था तो आप सरसों तेल या रिफाइन, आप किसी जो तेल आप खाते हो उस तेल में आप फ्राई कर सकते हैं बचका को। तो यहाँ पे देखिए कद्दू का जो बचका था, यहाँ पे मैंने जो पेस्ट बना के रखी थी, उसमें मैं दोनों साइड से अच्छे से लगा कर और तेल में अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो बहुत टेस्टी लगती है खाने में, प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और बच्चे लोग को तो ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि ये सब चटपटा वगैरह है तो अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ पे गोभी का पकौड़ी बनाने के लिए मैंने छोटा साइज़ में गोभी के काट के हल्का सा गर्म पानी में बॉयल करूँगी उसको और हल्का सा मैंने नमक ऐड कर दिया कि गर्म पानी में गोभी उबले तो गोभी के अंदर नमक अच्छे से चल जाए। और क्योंकि आप जैसे जैसे पकौड़ी में आप नमक डाल के डायरेक्ट बनाते हैं तो गोभी के अंदर नमक नहीं जाती है तो मैं इसी तरह हमेशा बनाती हूँ और आप लोग भी इसी तरह बनाइएगा। तो गोभी में भी आपका नमक का जो टेस्ट होता है वो सादा सादा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मेरा पकौड़ी रेडी हो गया है बचका। तो मैं इसको अभी निकाल देती हूँ और किट्टू का भी आने का टाइम हो रहा है।
आप सॉस या चटनी के साथ भी आप गोभी का पकौड़ी खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ पे देखिए मेरा गोभी का भी पकौड़ी लगभग रेडी होने वाला है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो आप लोग ज़रूर घर में बनाइएगा और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और आज मेरा सिंपल सा लंच थाली बन के रेडी हो गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले तड़का देखिए कितना टेस्टी और बहुत यमी लग रहा है खाने में भी और देखने में भी। और मेरा जो चना का दाल है एकदम खिला खिला चना का दाल है और यहाँ पे मेथी आलू दम रेडी है। तो आप इस तरीके से बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगेगा खाने में और बहुत बहुत टेस्टी लगता है खाने में। अगर ये ब्लॉग पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके एक सपोर्ट कर दीजिएगा मुझे। और आप लोग की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। और कभी कभी मतलब वीडियो पर कम व्यूज़ जाते तो बहुत मतलब बहुत दिल टूट जाता, मन करता नहीं बनाऊँ, बट कोई बात नहीं, कभी ज़्यादा कभी कम बेसी होते रहेगा। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए और आप लोग के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो यहाँ पे देखिए मेरा स्पेशल भेज लंच थाली रेडी हो चुका है। तो मैं यहाँ पे आपको प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे चावल, तड़का, मेथी, आलू दम रेडी है, सैलेड।